लेट्स कूप चलो पकाएं Assalamu alaikum, आज हम बनाएंगे कीमे वाले नान जो के आप घर में भी बना की खा सकते हैं सबसे पहले मैंने एक बाउल लिया उसमें आदा कब पानी का डाल दिया एक चमा चीनी का डाल है उसको डिजॉल्व करेंगे पानी के अंदर साथ ही हमने लिया एस्ट, साथ ग्राम है तकरीबन यही पानी में डाल देंगे इसको तकरीबन 10 मिनिट के लिए छोड़ देंगे पूफिंग के लिए यह हमने 500 ग्राम मैदा लिया तकरीबन आदा किलो इसके अंदर जाएगा दो चमज भर के घीके दो चमज गीके गए है वन टेबल स्पून जाएगा नमग दही जाएगा इसके अंदर तकरीबन 100 ग्राम यहां आदा कप इस्टमारा डिजॉल वह चुक है यह भी इसके अंदर डालेंगे आदा कप पानी का पहले डाला था आदा कप बाद में आप डालेंगे अब इस डो को गूंद लेंगे अब इस डो को गूंद लेंगे तो इसको आदे गहंटे के लिए हम छोड़ देंगे ताकर यह थोड़ी सी प्रूफ हो जाए उसके बाद आप से मिलते हादे गहंटे के बाद जाए गुप अब टाए है जब तक हमारी डोर एडी हो रही है उसको प्रूफिंग लीए अदा गंडा चाहिए तो जब तक हम आतना कीमा तियार करते हैं यहाँ पेधा अधा कीमा लिया इसके अंदर मैंने तीन से चार सबस मिर्चे हैं डाल की इसको चोपर में से एक दफा कीमे को खुले बर्तर में डाल लेंगे एक अदर प्याज मैंने चौप सबस्दनिया तो दीना जाएगा हाफ टीप स्पून जाएगा इसमें लेसन पॉडर हाफ टीप स्पून जाएगा अदरक पॉडर हाफ टीप स्पून सुरफ मिर्श का पॉडर जाएगा थोड़े से चिली फ्लेक्स जाएगे वन टेबल स्पून हल्दी आदा चमच जीरे खा वन टेबल स्पून सौट जाएगा क्योंकि हमने मैदे में भी डाला हुआ है नमक उसी साबसे थोड़ा सा काम रखेंगे दो चमच जाएगे भरके सुखा दनिया वन टीपून जाएगा गरम मसाला पाउडर अदा टीपून जाएगा सादू दनिया अब इसे हाथ की मदल से अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे देखें कीमा सारा हम हमने मिक्स करके रख दिया अब जैसे ही डो हमारी प्रूफ होजेगी तो फिर हम उसे जो हैना नान रेडी करेंगे उससे अच्छी प्रूफ हो जुकी है यह ज्यादा नरम आपने नहीं इसका अटा गूंना तो कि हमने नान बनाने इसको बाही निकालते हैं इसका प्रूफ हो चुकी है अब इसके पेड़े बना लेंगे पेड़े बना लेंगे इसके इसका पेड़ा जरा बड़े साइस का होता है पांच मैंने बना लिएं देखें कितना अच्छा माशला पूफ हो गया अब इसका पेड़ा बना लेंगे आप सारे बाकी के भी पेड़े त्यार करके इनको थोड़ी दिर के लिए रास्ट देएगा अब इसकी रोटी बेल लेगे हैं पेड़े को बेल लिया हैं अब इसके अंदर कीमा जाएगा अब साइडों से पकड़ेंगे इस तरह अच्छी तरह आपने इसको बंद करना है ताके बिल्कुल खुले है ना कीमा बाहिर ना आया आपका अब इसको हम बेल लेंगे नान को दोनों तरह से ब्राबर आपने बेलना है ताके सिरफ एक साइड आपकी मौटीना रह जाए सारी साइडें आपकी इकवल होनी चाहिए यह इसको हाथ की मदद से आपने इस तरह इसके कोने बना लेने किसी भी चमज की आप गंडी ले ले उसके साथ हम इसके ब्लॉक्स बनाएंगे इस तरह एक जैसे दिल्कुल इस तरह यह एक मैंने एक अंडा लिये इसके थोड़ा सा दूट शामिल करेंगे दो से तीन चमज इसे नान के उपर लगाएंगे कलर बहुत अच्का आएगा नान का यहां पर मैंने एक कड़ाई ली है आप इसका प्लें डखकर भी देखची का कोई सा ले सकते हैं मेरे पास यह वाला है मैं यह यूज करूँगी इसके आप हम नान लगा के आपको दिखाएंगे यह फुल फुल आंच पे आपने इसको रखना है फुल आंच पे गरम करना है अब नान के उपर हलका हलका फोके सा सुराख कर लेंगे ताके यह इसमें जो इसकी खूले ना ज्यादा नान हमारा अच्छी तरा अंदर तक पक जाए अब आप ब्रश की मतल से इसके उपर स्प्रेड करे करेंगे अंडा यहां पर मैंने स्पैर तिल ली है फोड़ी से मैं कलवंजी विट लगाऊंगे यह नान के उपर दलत लगाएंगे हमारी फूल गरम हो किया ह favor लिखने नान के निछे पानी जाए इसको बहुत एत्याद के साथ आपने उठाना हैells को हात पर ऐसे अब यह दकन लियर फूल गरम है निचे रखे बहुत इत्याद के साथ हापने उप्ने लगाना है इसको नीचे रखेंगे ये बिसमिल्लाइब ये मारा नान इसके साथ चिपग चुक है अब इसे वापिस देख्ची के उपर रखेंगे ये देखें ये जब उपर से पक जाए तो उल्टी साइड को आपने थोड़ी देर के लिए दो से तीन मिन्ट के लिए इस्तियात के साथ उल्टा धक कर रखना है ताकि नीचे से भी अच्छी तरह हमारा जो नान है वो तियार हो जाए ये देखें माशाला माशाला अलहमदलिल्ला हमारा नान बिल्कुल पक कर त्यार हो चुक है आपने मेरी रेस्पी को ज़रूर फालो करना है अब आपको किसी चीज की टेंशन लेने की जुए नहीं कि ओवर नहीं है आपके पास आप कैसे नान बनाएंगे देखें माशाला से इतना अच्छा रेडी हो है अब मैं बाकी के लिए बना आके नान आपको पिर दिखाती हूँ ये देखें माशाला से अलहमदलिल्ला देखें दोनों साइडों से कितना अच्छा पक कुकु है आपने ज़रूर ट्राय करना है इसके पर अब बटर अच्छा रेडी है लेकिन इसकाम को आपने बहुत ही हाथियात के साथ करना है क्योंकि ये बहुत जादा गरम हो जाती है ये देखें माशालार में रेसिपी को जरूर ट्राय करना है और मुझे फीड़ बैक देना है कैसी लगी आज की रेसिपी आपको बताना मत अलाफीस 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 अलेवाँ